और जो अभी आपके टीम के हैं आज भी आपके सामने कुछ क्यूशन पूट अप होए है या फिर आपकी ऐसी कोई क्योरी है जो आपको रोल क्यों के रिगार्डिंग एक्सप्लेंड नहीं होई है समझ में नहीं आया कोई फीचर हो या कोई ऐसा टोपिक हो जो आपको अभी तक लिर नहीं है तो फिर आपको जाल सकते हैं चैट बोक्स में उसको क्लिर करते हैं और यहां पर देख पाराऊं काफी दोस्त लाइव भी बेठे हैं एनस सोनी जी नमस्कार कैसे है प्यादो भाई लाईव नारान भाई लाईव है और जैराम खुछावा जैराम भाई नमस्कार कैसे हैं कम लेस पड़ीदार भाई लाइव हैं और सच्चिन चोटे कैसा है बिजे जादो विजे भाई बी लाइव आ चुके हैं और अच्छा लगता है जो भी दोस्त लाईव के बैठते हैं देखने सुनने में इत पता रहता है कि अपने साथ डेली वहां तो इसलिए कोशी से रहती है कि जितने भी दोस्त लाइव आए इस तेंदर जो रशा तेंदर भाई नमस्कार कैसे हैं और नमस्कार वाई नमस्कार वुड एवनिंग सर वुड एवनिंग कैसे हैं आप ओके नागराज नागराज जिन सर नमस्कार कैसे हैं तो दोस्तों जितने भी दोस्त कनेक्ट हो चुके हैं 45 प्लस तो अपने जो भी नियर डियर हैं को रिमाइंड डालते चलिए टेकनिकल सेशन स्टार्ट करते हैं तो कल जहां से अपने बंद किया था मतलब मिटिंग को स्टोप किया था वहीं से स्टार्ट करते हैं तो कल किस दोस्त की जो भी क्यूरी किसन रह गया था आप मुझे चैट बॉक्स में डाल सकते हैं अब बिलाल सेख भाई नमस्कार कैसे हैं प्लीज लेव अच्छा सोनी जी अभी कर देता हूं लाइव मिटिंग आपकी डिमांड आई है सोनी जी कैसे हैं आप बढ़िया वह शांदार जी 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 सर कैसे चल रहा है आपका प्रोजेक्ट बढ़िया चल रहा है तो मैं यह चाहता था कि जैसे वह सत्तर परसेंट अपना अल्रेडी वह डाउन आ चुका मार्केट अब बहुत से बहुत जाएगा तो वह अपने पास पांसों यूस्टी है उसको अगर वह 30% डाउन आते हैं अगर नहीं यूज़ वह करके परसेंट या 15% में यूज़ करने तो प्राफिट ज्यादा मिलेदा और जो अपने बीटी सी भाय होंगे उसको फिर अपन वह रिपीट में लगाते हैं अब का पास 500 डॉलर है ठीक है आपका पहले बिटकोईन में ट्रेड था और बिटकोई अलडी 70% डाउन आ चुका है ठीक है आपके पास 500 यूज़टी है यूज़टी से आप कितना कितना मार्केट डाउन जाए तब तक आप उससे ट्रेड करवाना चाहते हैं वो तोटली आप पे डिपेंड है आप चाहते हैं कि यहां से मार्केट 10% डाउन जाए तब तक मेरा 500 डॉलर का ट्रेड होता रहे तब भी आप उसको यूज़टी है इसमें कोई सब्सक्राइब करना चाहते हैं अगर मैं चाहूं कि वो मेरा 500 डॉलर का जो ट्रेडिंग है वो तीस परशेंट तक चला जाए मैं वो भी कर सकते हैं वो बीस परशेंट तक ट्रेड करें वो भी कर सकते हैं पर मेरा यह कहना है कि अपने पास आप नीचे वह जाने के लिए बच्ट है ओनली और तर्टी पता है कि आप फिर भी अभी साइद समझे नहीं है चलो मैं आपको प्रेक्टिकल करके दिखाता हूं ठीक है कि यहां पर हम किसी भी कोईन को एक बार लेके चलते हैं चैसे कोई भी ट्रेड लगा दिया हमने ट्रेड सेटिंग में गए हमने यहां पर मार्जन कोल डाला दस परसेंट ठीक है अब हमारा हमने मार्जन को लगा रखा है वह चालिश टाइम लगा रखा है सुनिये ना सर पहले पूरा एक्स्प्लैन करने दीजें अब इस चालिश मार्जन कोल में हमने अपना जित्मा भी फंड डाल रखा है यहां पर तीस मार्जन को अपना पूरा फंड यूज हो चुका है यहां तक अपना पूरा फंड जो है मार्केट डाउन आने की वज़े स जो हमने पहले फोन लगाया था वह यूज हो चुका है अब हमने आ पास नया फंड है 500 अब वह 500 डोलर है वह हमारी 30 मार्जन को अब वह 500 कि यहां से मार्केट एक परशंट डाउन होती ही कितना बाइब करें परस्ट कोल हमने जैसे पंद्रा डॉलर डाल रखी है तो यहां पर हम यहां पर डाल देते हैं तिन एक बार मैं दस मार्जन कोल तक इसको सेट करके छोड़ देता हुआ है वह अपने वह जाएगी यह आपकी नहीं एक बार स्टार्ट करी दिया है तो काफी नए दोस्त भी है मिटिंग में प्रवे में इसको करते हैं पर जी जी यह मैंने अपना पॉर्ट्फोलियो है इस तरह से सेट कर दिया है ठीक है अब यहां से मार के कितना डाउन जाएगा एक दो तीन चालिस परसेंट तो होई ग्यारा बारा चालिस नहीं हो आसर हमने चालिस मार्जन कोल लगाई है और उसमें हमने बारा परसेंट का डाउन दिया है और उस बारा परसेंट की यहां से दाउन आए तो मेरा तिन सो डॉलर यूज यह हो जाए अब मैं चाहता हूं कि नहीं मेरा 500 डॉलर यूज हो तो यहां बढ़ा सकते हैं इस तरह से आप बढ़ा सकते हैं अपनी मर्जी से आप चाहते हैं कि तीस से लेकर चालिस मार्जन को तक बारा परसेंट की बजाए तीस परसेंट आउन जाए तब तक बोट इसको हेंडल करता है 500 पर फिर हमें ज्यादर कुछ नहीं करना है इनको कर देना है परसेंटह। हां हमें आप बढ़ाने की जुरूत नहीं है हम यहां और ले करने की जुरूरत नहीं है अगर आप इस पॉइंट फ्यू से को खेलते हैं कैसे कि मेरा बसक मैं यहां पे एक पर्शंट डालूं और मेरा यहां पे पंदरा डोलर ही बाए हो या तीस डोलर ही बाए हो मैं और इसको सु अरजन कोल तक एक एक पर्शंट के लेके चलूं ताकि म क्रेट करवाना चाहते हैं तो यह इतना ही सम बीन मोड में आपका ट्रेड जदा हुआ कि तो इस दुद्र से आप अपने फंड को कितना भी मार्केट के रूप में साइड लगा सकते हैं कितना भी फंड इस साइड कर सकते हैं और डीक्रीज भी कर सकते हैं कि करता है आपकी स्टेडिजी के आप अपनी मर्जी से लगाते देखिए अगर आपके पास रिजुरू में फंड है ना यूजडिटी है तो आपकी हर स्टेडिजी से प्रोफिट आएगा करने का जो अप्सन होते हैं यह आपके फंड कम और ज्यादा कितना है उस पर डिपेंड करते हैं और यूजर अपने सुलियत के अनुसार उसी को यहां से पर्शंटेज और पॉर्ट्पूलिय के उनुसार इनको चेंज और अंचेंज कर सकता है ओके जी से रोंचे अब नेक्स्ट क्यूशन आया है अब अब नेक्स्ट क्यूशन पूछना है बसंद मिस्टा भाई दो पूछिए ना मोनो के आर्से मोनो भाई अपने किया है अब नमस्कार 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 अच्छली मुझे जाना था मैं मेरा जो एसेट्स है वो खतम हो चुका है जिसकारण से मेरा ट्रेटिंग तो आप एसेस्ट में डालना चाहते हैं जी बिलकुल जुम आपका फुर्ट मैं कि स्क्रीन शेयर कीजिए आप अपना पहले रोल की ओपन कीजिए मनु भाई आपके अप्लाइन कौन है मेरे अप्लाइन मोहित्यागी ओके उन्होंने नहीं बताया कि नहीं करते हैं कि नहीं कोई नहीं होती है आपका वोइस ब्रेक हो रहा है मनु भाई को परफ़ी किया बड़ कोई रिवर्ट नहीं आया उनका अच्छा रिप्लाइं नहीं है करते हैं उसका मिटिंग का उन्होंने लिंक दिया था मैंने जोइन किया यह सा कुछ है उनको पता नहीं क्या मन में करें है वह जाने वह कोई नोट एसन आप माइन पर क्लिक ही जिए कि का पर क्लिक कर रहूं सर्थ राइट स्ट्रेड में माइन का बटन है ना माइन थेक्षा अब कि एसेट में जाए एसेट पर किसे यह आप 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 डिपोजिट पर क्लिक की जिन नीचे आप आप यह एड्रस कोपी कर लीजिए सामने राइट साइड में कोपी का निसाना है डिरस के सामने कॉप आप में जाई आप कुप आप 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 पाइनस वोलेट पे क्लिक कीजिए राइट साइड में नीचे पोट पे क्लिक करो आपका नेट्रो यहां काम नहीं कर रहा है ओके आप स्कॉट पे क्लिक करके यूज़टी पे क्लिक कीजिए यूज़टी पे क्लिक करो यास विड्रोल पे क्लिक कीजिए राइट सेंड दिया क्रिप्टो नेट्रोग थोड़ा जल्दी जल्दी कर लीजिए बाई हाँ कि विड्रो नाव विड्रो नाव विड्रो नाव क्लिक करूं सर्थ उपर स्क्लोर के लिजी सबसे नीचे मिलेगा ट्यार्स ट्रॉंट कर दो यास कितना ट्रांसफर करना चाहते हैं वो डाल लीजिए तो यह मेरे वालेट में आ जाएगा आपके एसेट में चला जाएगा ना रोल क्यू पर टोटल एबलेबल तो यहां पर अठारा पॉइंट यही यूएज़टी है ना इतना ही और मीनिमूम दस डाल सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं पंद्रा कर देता हूं यस विड्रोल पर क्लिक कीजिए कंफर्म करिफाए लुए यह विड्रोड फर फेर चॉट्छ फेर फेर लिप लिव थीड्रो पिल्ड खीजी विद्रोड अबिर्फाए क्योंक्यक्ट क्योंक्या एविट्ट उप्लिव अन प्लेव अने इविट्ट एट विस्स प्रमव ठावट अतकर उट्स्ट इन दोनों पर टिक कर दीजिए कि सब्मिट ओके कंफर्म यह दोनों में सेंड कोड करके मुबाइल पर मेल इडी पर टी पी आए वो डाल दीजिए यह विड्रोल आपका पहुंच जाएगा वापे ओके तो इस तीक आपकर लिजिए तब तक दूसरे भाईयों का क्यूसन ले लेते हैं यह यह डालते ही आपका पहुंच जाए पर अब फिक तो इस आप आप कि आप कैसे हैं आप अब तो जादे दूरी हो जू मैं इसी पताइए पार सर मेरा कोच्चन ऐसा है इस जाइन कि था परस्ट टाइम आप कर दिया ओके अच्छा एक चीज और बता रहा हूं जब आपने सेर किया तो मैंने आपका काउंट में बीटी सी और इथरियम को देखा था ठीक है तो आपका अब बेगार फंड डाले आप अपना फिर से चाट कर सकते हैं बीटी सी और इथरियम का जो नहीं पेर है उसके कोडिंग कैसे सर्थ वो मैंने एक वीडियो डाला है रोल कुट ट्राइंगल स्ट्रेड़जी है उसका वीडियो देखी आप मैं आपको अभी चैट बॉक्स में डाल देता हूं मतलब आपने रोल को का जो ट्राइंगल स्ट्रेड़जी मैं जो मैंने बना के दिया है वो अभी तक देखा ही नहीं आपने मिटिंग में एक वा था मेरे अखिलिए इदर यहां बारिस बहुत अब यहार से ब्लॉंग करता हूं बारिस की मौसम ज्यादा खराब उनिक वैसे और जो दंगई हुआ था कई दिनों तक हमारे मतलब्यार में चलता ही नहीं था बिल्कुल ब्लॉक कर रहा था कोई बात नहीं भाई मैं अभी आपको चैट बोक्स में डाल देता हूं क्योंकि मुझे बाद में याद आया कि आपके लिए जो अपने कर सकते हैं बैगर फंड डाले वह एक बार आप वह जो मैंने आपको आपको वीडियो बेज रहा हूं ना वह वीडियो को पहले पूरा देखिए फिर नहीं समझ में आता है तो फिर आप मुझे पर्सनल भी दिन में कोल करके आपको सकते हैं एक और को है था मेरा माली बीच म मुझे फंड मुझे विट्रो करके मुझे एक आउंट पर लेना है तो क्या मैं कर सकता हूं बैंक अकाउंट में हैं कभी भी किसी भी टाइम नो इसू जो प्रॉफिट वाला है वह मैं और किसी भी टाइम आप लाइव प्राइज में जो आपका चल रहा है लाइव प्राइज में आप कभी भी अपने फूरे फॉरे फंट को सेल कर सकते हैं यहीं तो सबसे बड़ा खूबसुरूती है ना रोल क्योंका किसी का लीमिट नहीं है मैं उसका इसका उसकी बात नहीं कर रहा है सब्स simplement कम्पॉणleh करने के लिए रखेयें या प्रोफित ओसको वो आपका कंट्रोल है जो आप कर सकते हैं ठीक है ये मने आपको चैट box में सब को वीडियो मिल गया है रोल कुछ फ्राइंगल स्टैडिजी का अप इस वीडियो को तो देखके और कर सकते हैं ठीक है जिए तेंक यू बाई बताइए डिसेंबर दोजार एकिस में मैंने 500 यूजडीटी लिए थी रॉयल क्यों में जैसे मैंने 500 लिए तब से मैंने याने सेल की ने एक बेसा और जैसा यूजडीटी जैसा मार्केट चला हूँ ऐसा वो लुजडीटी रेओर टेंक याने यूजडीटी लिए मैं अभी फूरे कोईन काउंट कर राहा है तो वो पांसुडीटी में खुडीटी सार्काण्ट हूजडीबर और स्थान भूजडीडीवैं जैसा दिखता ना हिस्ट्री में क्वा यूजडीडीटी तो उसमें भी बाइनास में भी नहीं आ रहा सर, एक्षॉल मेरी अभी जदा ज़्यादा ज़्यादा देड़सो के करीब बता रहा हो, यहने मेरे समझ में यह नहीं आ रहा है कि अगर आपका जो उस टाइम पर ट्रेड चला था, जब आप बता रहे हैं, आप रेट क्या बताय पिसमबर 2021 को स्टाइट किया था, और रोल्क्यू ने आपके जो 500 यूजडिटी डाला था, उसको ट्रेड किया, ठीक है, हाँ सर, हाँ, वो ट्रेड करके वो कोईन आपके बाइनस काउंट में दिख रहे हैं, ठीक है, बले ही वो डाउन हो, कोईन आपके बाइनस काउंट मे हैं, ठीक है, हाँ, हाँ, रोल्क्यू में आप जाएंगे, तो उनको इनकी ट्रेडिंग हिस्ट्री आपको दिखेगी, जो ट्रेड हुआ है, ठीक है, लेकिन बाइनस पे अभी जाएंगे, तो वो बाइनस में ट्रेड हिस्ट्री ने दिखेगी, क्योंकि बाइनस पे तीन मह जी जिस भी डेट का रिकोर्ड चाहिए अच्छा सर और यह जो तक का ही रिकोर्ड अपने बाइनस एक्षेंज पर रहता है तीर महिने के बाद वहां से हड़ जाता है अगर आपको चाहिए है तो बाइनस को मिल किजिए आपको प्रोइड करवाएगा जी नगरा अच्छा सबुंदो फैरो प्रोइड चाहिए नगरा करेंज अथा mutta उन पर्ड़ यूज़ सुम आपको डिखाँ उसका है तो फ्रि means ofster थेंक यो शर्व वेल्कम सब्सक्राइब और में सुब्रकाले भाई कैसे हैं अलो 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 गुद्यूनिंग ब्रो कैसे हैं अलो अच्छे सब्सक्राइब कैसे हो सब्सक्राइब अब बताईए तो अब तो आभी तो सब्सक्राइब करना चाहिए सब्सक्राइब आप टेगनिकल सेशन में आते हैं आता हूं तो हर टेगनिकल सेशन हो राइट टाइम है डालने का फंड तो एकबर मेरा रॉयल को अपन कराऊ जो आप अपने करके आपको लगे मैंने तो बता दिया तो कि मार्केट डाउन आया उस पेस्पे बता रहा हूं लेकिन यह मार्केट बहुत ही वोलेटायल मार्केट आपको अपना प्रड़ी करके भी फंड लगाए पूरा स्टेडी कर यह आपकी तरफ से यह आ रहा है मैंने आपको मुट कर दिया बाइब बाकी बता देता हूं मार्केट बहुत डाउन है और यह मार्केट बहुत ही वोलेटायल है अब आप मुने मुझसे पूछा तो मेरे कोडिम अभी राइट टाइम है सही डालने का लेकिन उसके बाद मैं है लोस है वो आपका अपना रहेगा मैंने बता दिया कि राइट टाइम है डालने का लेकिन यहां से मालो मार्केट बीस और परशेंट डाउन आ गया पंद्रा परशेंट और डाउन आ गया फिर आपने जो फंड डाला है बोट उसको एवरेज करने के लिए अकुमलेट करे है आपका महिने में डबल भी हो सकता है और मार्केट यहां से फिर डाउन जा सकता है तो मेरे कोडिंग अभी मार्केट सही है एंटर करने का जहां तक मैंने अनलाइज किया है बाकि आप अपना भी खुद का एनलाइज कीजिए क्योंकि प्रोफिट होगा वह आपका होगा आपका होगा मैं अपने रिसर्च किया है वह बता रहा हूं अब आप पर डिपेंड है भाई आप क्या सोचते हैं ओके साहिद भाई आपको आंसर मिल गया होगा नागराज और नागराज भाई अप्संदेदी आपको अगराज प्रेट शेटिंग में पिछला प्रोफिट पी आता है चोटा-चोटा यह त्वेट इसे लगाने और पाचर और पाचर लगाने कर दो अभी मेरे अशाब से आप अपनी मरजी से किसी भी में लगा सकते हैं लेकिन मेरे कोडिंग अभी बीटीटीच में ही लगाना सही रहेगा फर्स्ट बाइंग अमाउंट ज्यादा करके और बीटीच में ही ट्रेट लगा कि चले लगाया था बहुत बड़े लोंग टर्म के लिए लोंग टर्म के लिए आपने अच्छा यह तो आपने बहुत ज्यादा दे रखी है इतना तो मेरे हिसाब से मार्केट डाउन नहीं रहेगा आप अपना एक बार बैक कीजिए दोस्तों यह जो सरने सेटिंग लगा रखा है ना इसमें ठ्रेड थोड़ा सा दीरे होगा थोड़ा समझने की चीज़ है सब्सक्राइब सेटिंग यह फिर से फर्स्ट बाइंग अमाउंट आपने कर रखा है और मार्जिन कॉंफिग्रेशन पर क्लिक कीजिए अभी देखिए सर फंद्रा डॉलर का बोट ने बाय कर लिया आप फिर नेक्स्ट पंद्रा डॉलर का बाय करने के लिए मार्केट दो परसेंट डाउन आना चाहिए जो पंद्रा डॉलर का बाय करेगा ठीक है तो यह आपका जो आपने सेटिंग डाल रखा है ना इस सेटिंग से बहुत ही कम ट्रेड होंगे सार लेकिन यूज कम होगा ट्रेड बहुत ही कम होंगे सार ठीक है तो यह तो जितना मार्केट डाउन जाता जाएगा ना उतना ही उसके इसाब से जो आपने मार्जन कोल में सेट किया है उस हिसाब से कम करता जाएगा लेकिन यह तो आपने सेटिंग लगाया है इसमें ट्रेड बहुत ही कम होगा आप यूज़ड़ी सेव रहेगा यह जदा यूज़ड़ी नहीं होगा तो यूज़ड़ी भी कम ही यूज़गा इस ती का बता हूं सर तो अभी वही शेटिंग यही रहेने तो क्या आप बोल रहें अगर अगर ट्रेड थोड़ा हाँ जल्दी करवाना चाहते हैं तो जो आपने परसंटेज ज्यादा लगाए हैं उनको कम कर सकते हैं कितना कितना कम करो आपके सबसे यह पर यह ट्राइब करेगा आपका दस मार्जन कोल आपने डाला है तो यहां तक ट्रेड होता रहे तो उसके कोडिंग लगा सकते हैं पहले नंबर पे एक परसंट एक परसंट पर एक परसंट चार तक एक परसंट लगा के चले अब इसमें चेंज करूं मैं एक एक परसंट कर सकते हैं मैं अपने कोडिंग कर सकते हैं यहां पर दो कर दीजिए yes 2.5 yes 3 3.5 4 5 लास्ट में फाइफ कर दीजिए अब कितना परसंट मार्केट डाउन आएगा वह आप कैल्कुलेट्स कर सकते हैं पाचार नो अब वहां पर आप अपना जो है इसको काउंट कर सकते हैं कि इतने परसंट डाउन तक मैंने इसको लगाया है ठीक है ज्यादा लगवाया है और जो आपने लगाया रखा था तकरीबन लास्ट में उससे मिलता जिलता है इस सैटिंग है ठीक है अब यह इसको फर्स बैट बारा करों का पंद्रही रहने तो कोई दिखकर रहे सब्सक्राइब कर लिए इसको जिरो पॉइंट वन कर लिए इसको भी जिरो पॉइंट वन कर दीजिए इस इसको भी जिरो पॉइंट वन कर लिए यह यह रहता है जब मार्केट को लगता है कि आपने टेक प्रॉफिट डाला है वन पॉइंट थ्री ठीक है कि वन पॉइंट थ्री पर्शेंट हिट करते ही बोट उसको सेल नहीं करेगा अगर हमने बाई इन कोलबैक जिरो पॉइंट वन डाल रख्था है मार्क बोट को लगेगा कि महां से मार्क पूर जाएगा वे पॉन पॉरण कर लेगा वो ठीक है नहीं सब्सक्राइब कर दीजिए इसको और इस तरह से कर दिया है और अपना यह आभी आई उस्टी का बटा दा हूँ कि सर देखिए इस तरह की जो आप यह कर रहे हैं ना कि सर मेरा ट्रेड सेटिंग देखिए क्या कि नहीं यह अपने सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर इनके रिगार्डिंग को ट्रेड सेटिंग कर सकते हैं इसकी रिगार्डिंग कैसे करना है और ट्रेड सेटिंग के रिगार्डिंग के रिगार्डिंग एक अलग से से सेशन रखेंगे टेग्निकल सेशन होता है सर क्यूरी के लिए आपको किस प्रोजेक्ट में क्या दिक्कत आ रही है कौन से टोपिक पे ओके सब्सक्राइब अब अपने सब्सक्राइब में जा सकते हैं सब्सक्राइब हो जाता है मार्ट के बाद लगाइए इस तरह से ट्राइंगल स्ट्रेडिजी उसक्राइब वेलकम सर भाई आपका क्या रह गया था बाई सब्सक्राइब सब्सक्राइब अपना मालो 10% माइनस चल रहा है और बाक्की दुनों जाए बीटीसी और इथरियम वाले टेट अपने प्लस में चल रहे हैं ठीक है फिर आपने का यह जो ना बीएनबी वड़ा आप बन शोट कर दो बन शोट कर दिया बन शोट करने पर अपना प्रोफिट में मतला आएगा तब यह बीएनबी वाड़ा सेल आउट होएगा लेकि जब तक वह तिनों ट्रेट तो रुगे ना हमारे अगर मालो इथरियम और बीटीसी वाले प्लस में चल रहे हैं तो तो मतलब जब तक अपना बीएनबी प्रोफिट में नहीं कटेगा प्रोफिट में नहीं आएगा तब तक आप मतलब वह बनाया है प्राइंगल बुला इसको वे में तो हो गया अब अपना बीटीसी है तो है अब आपने अपना बिटीसी से इथरियम ले लिया अब अपने पास बिटीसी नहीं है अब तोटली डिपेंड करता है ठीक है जब तक बीन बी ऐसे नहीं होंगे आपका पास इथरियम नहीं आएगा अब बीन बी जब तक प्लस नहीं आट तक मतलब पिछ जो मतलब बीटेशी वाड़े और इथेरियम वाले टेट अपने मतलब आप स्टार्ट नहीं कर सकते अब बीन बी जब जाके स्टोब हो गया वह अब बीन बी जितना फ्लेक्ट होगा उतना ही प्रोफिट आएगा बीन बी अब होगा और वन सोट हो जाएगा तो फिर वापिस से अपना इतनी मिल जाएगा थेरियम का ट्रेड हम वहां से ओपन कर सकते हैं अप जाएगा तो फिर वापिस से अपने को बीटी सी मिल जाएगा अब बीटी सी मिल गया तो फिर यूसरी का पर स्टार्ट तब तक मतलब बख्य दोनों ब्टिसी और इथेरियम में ट्रेड तो नहीं हो पाएगा अब लेम वह प्रोफिट में चलते रहे हैं होगा हां दूसरी कोई मेरी यह थी अब बाइनाक पर मानलों कोई नया कोई लांच होता है तो उसका कैसे पता लगए अच्छा जी किसमें जाकर ऑप्षिन है यह वैसी बता दो मेरे को आप अपने काफी कोईन को लॉंच करता है नोटिफिकरिशन होता है जा न्यूज एंड फीडबेक वहां पर भी नोटिफिकरिशन आते रहते हैं कि यह कोईन लॉंच हो रहा है इसका ट्रेडिंग से स्टार्ट हो रहा है क्योंकि मैंने होबी पर देख्थ है इसका जो नोटिफिकरिशन को लांचिंग से पहले अगर आपने जैसे इंडियन मार्केटिव में होता है बाई करना अलग का टोपिक है आप खुझ सर्च कर सकते हैं उसके उपर ओके आते हैं और न्यूज फीड़बैक में आप चेक कर सकते हैं बाई ओके अच्छा एक सबसे बड़ा चुछ यह रहता है हमें ग्राफ का पता नहीं लगता अगर मानों यह जैसे बाइनाग पर अगर यह करना अगया आपको अगर टिय वह करना आता है तो उसके लिए रोल क्यूंड ने यह सुलूशन निकाला है कि हम आपको टिय डिय करने की जो होता है उसको आपको निजात दिलाते हैं मार केट ऊपर जाएगा तो तो भी हम आपको profit निकालके देंगे, market डाउन आएगा तो भी हम आपको profit निकालके देंगे, आपको technical analyze करने की जरूरत नहीं है, तो टीएंग्स में check करना ही, ठीक है, अच्छा सर एक और query, ठीक है, सर एक और query, जब आपकी किछी कोईन को staking में डाल देते हैं, ठीक है, लोक स्टेटिंग में तो ठीक है सर, अगर लोक स्टेटिंग, staking है मानलोगो ही, आपने 4 मनित की लगार किया है, और मानलोग उससे पहले वो कोईन पंप कर जाता है, ठीक है, पंप करने के बाद फिर हमें लगता है कि वो डाउन आएग तो अगर लोक स्टेटिंग को अनलोग करना हो, तो उसमें जो कमाया हुआ हो, तो सारा मतलब सेम डे मतलब वो अनलोग हो जाती है, या इसमें जो इंट्रेस्ट आता है, लोक करने के बाद, वो मतलब इन दिन का टाइम रहता है, और अगर टाइम पीड से पहले करते हैं, तो जो पूरा आपको मिलना है, वो पूरा नहीं मिलता है, ठीक है, अब अनलोग किया, तो दो या तीन दिन में आपका फट लेगा, आपको स्टोर्ट वोलेट में मतलब एक वर लोक करने के बाद, हमें उसका टाइम पीड करना जरूरी है, उसका, नहीं तो जो मानलोग एक मीने के लागा है, अपने पंदरा दिन श्टेक रखा, और सोले में दिन आपका ने वापिस के लिए, तो मतलब वो पंदरा दिन वाड़ा कमाया हुआ, खतम हो जा कभी भी अनलोग कर सकते हैं, उन्दा स्पूर्ट आ जाता है, उसमें पर्डे की हिसाब से मिलता है, आपको वाँपे दिखा देता है, वाँपे आपको दिखा देता है लोग में, पर आपका इतना पूफिट आपको मिला है, लेकिन फ्लेक्सिबल में वो कम ज्यादा हो सकत उसमें टाइम । पालों न समें टाइम करकशेंगा. उसमें टाइम बाॉंड़ेशन में इसमें टाइम बाउंड़ेशन है. यस. ठीक असर त chiसे यहारी ती थोड़ी थी. आज 했어. आदेर तीसर आपके क्यूल रहे हैं और बुल रहे हैं यही क्यूल थी. तो कि पांटल भाइक कैसे हैं तो इसमें सरा मुझे कुछ यह वेट मेरे कोई मेरे कॉइन विए वह व्यूमाइश टेकिंग पे रखा था तो उसमें सरा मुझे कुछ 15 देज का रखा था उसमें मुझे विटो मिला है तो उसको कैसा सर उसको वापिस प्रेड पे लगा सकती वोट विटो तो को अलो आपने कौन सा कोईन्स टेक पर लगाए था मेरा वेट था सर वेट लगाया था तो आपको वेट ही मिला होगा ना ने सर मुझे विटो मिला विटो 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 वो थोड़ा बहुत है जे बाइनस की तरप से कुछ हैर्ड्रोप के रूप में मिला होगा तो उन्हें से 69 है वो कॉंटिकी तो पर 15 देज का रखाता है तो कम रहेगा ना पॉइंट इलेवन कुछ है पॉइंट इलेवन क्या डॉलर यार तक्रीबन दस बीस रुपे होगा साइड मैं सरु मैं एक्शली मुझे वो 69 कॉंटिक दिखता है तोकन की मिली है लेकिन उन 69 कॉंटिकी की किमत पॉइंट वन डोलर है पॉइंट वन डोलर है तो उसको ट्रेड नहीं कर सकते ना अपने को तो दस डोलर का अमाउंट चाहिए ट्रेडिंग के लिए अच्छा स्वन ठीक है तो इसको वापिस अगर करना अगर यह कॉंटिक अगर आप जिसको जो आपको टोकन मिला है लाइक जैसे कहीं से भी बाइनस एड्रोप देता रहता है किसी कोईन को होल्ड करने के लिए कहीं से भी मिला हो आपको अगर आप इसको अभी ट्रेड नहीं कर सकते हैं तो आप इसको अगर स्टेकिंग के लिए अवलेबल है तो रखिए आप अपने पास जब इसका रेट ह कुछ है इसा कुछ ऐसा कुछ इतिन लट तो इसमें आप अभी एक को बता है कि यह जीक्ति का जो है वह आप बिटकोईन बिटी से में कर सकते हैं तो क्या पॉइंट में आलॉट होता है क्या कोंटिति सथ हमारा छोटा फंड रहेगा तर आप डॉलर में तो अंडेड डॉल अब लेकिन बीटी सी का तो सर मार्केट वेल ज्यादा रहता है ना कोई भी ओसव डॉलर का बीटी सी है आपके पास तो लगा सकते हैं डुल है ओके सार्ज कि स्वाइब निक्राइब करने की सब्सक्राइब के शचिन कैसा है बही शचिन कैसा है भाई जी भाई लो जी सचीं वो सर्व पूछना तो मिंटू भाई पूछ लिए मिंटू भाई में आज इतने कि पूछे हैं सबके साउट मुझे लगता है क्लियर कर दियोंगे उन्हें उसी लिए कमाल है कल 11 बजे तक मिटिंग में आप एक क्यूशन के लिए रुके वह आज पूछ भी नहीं पा रहे हो मिंटू भाई ने पूछ लिया इसलिए कहता हूं कि टेक्निकल सेशन में टीम को लाया कीजिए अभी मिंटू भाई ने दस क्यूशन पूछे हैं उस एक बंदे से 10 क्यूशन पूछन है स अभी के डाउट कलियर उन टोपिक पे खास कर वह बैणिफिट है टेक्निकल सेशन का और और कोई ऐसा टोपिक हो कोई ऐसा ही क्यूशन हो जो मुझे नहीं पता वो भी आप बता सकते हैं यह भी बैनिफिट है टेकनिकल से सब्सक्राइब ज़रूरी नहीं हर एक क्यूशन का अंसर अनल भाई के पास हो क्या कम्प्यूटर थोड़ी हूं कोई ऐसा क्यूशन आप भी बताया करो ना जो मुझे नहीं पता होता है मुझे भी तो सीखने का मौका मिले कुछ ना कुछ ठीक है वह के सचिन भाई जर्म भाई कैसे हैं मस्तों सर एकदम जबर जस्ता आप कैसे हैं सर मास जर्म भाई मेरा भी मिन्टू भाई की तरह बहुत बड़ा बड़ा क्वेश्चन है आने दो आप इस किन सेरिंग का मौका दें तो मैं पूछूं जी क्वेश्चन है मेरा क्वेश्चन जो है ना सर इसको यह जो जीरो पॉइंट फाइप सिक्स परसेंट आता है इधर फिर यहां पर देखिए यह वन पॉइंट जीरो फोर भी आता है फाइप सिक्स भी आता है ठीक है सर आप सुन पा रहे हैं बिल्कुल सुन पा रहे हैं तो यह मैं चाहता हूं कि जब मैंने इसको यहां पर कमांड दिया है वन पॉइंट वन का प्रॉफिट रेशियो ठीक है तो यहां यह उससे कम का क्यों दिखाता है प्रॉफिट मुझे अगर इसको ज्यादा लेता हो तो क्या करना पड़ेगा चलो इसका आपको थोड़ा सा एक्स्प्लेंड करता हूं ठीक है है यह हमने बोट को कमांड दे रखा है कि मेरा वन पॉइंट वन का प्रॉफिट हो तभी इसको सेल आउट करें ठीक है हमने कोई कोई यहां पर दस दोलर पर बाए किया और यह तकरीबन टैन पॉइंट वन डोलर का होती ही बोट पीसको सेल कर देता है ठीक है मतलब वन पॉइंट वन पे एक एकजम्पल मानके चलते हैं कि सेल आउट कर देता है हमने इसको कमांड दिया कि इसको वन पॉइंट वन पे सेल आउट कर दे ठीक है लेकिन जैसे ही यह कमाड़ जो हमने की है बोट इस कमाड़ पे जैसे ही पहुंचता है और यह लागू होती है वन पॉइंट वन पे इसको सेल आउट करने चला जाता है एकदम से उसी टाइम ओंदा स्कोर्ट मार्केट एकदम से आ जाता है डाउन अच्छा तो उस टाइम पे अपने को यह वन पॉइंट वन का प्रॉफिट न ने देके कभी एकदम से जादा डाउन हो गया तो जिरो पॉएंट시죠 जिरो पॉइंट एट जिरो पॉइंट नाइन यह ऐसे प्रोफिट दिखाता है लाइक कैसे एक आपने फिचर देखा होगा रोयल कुमें कि हम इसको कमाड देते हैं ट्रेडिंग के लिए मालो हमने इसको टार्गेट दिया कि मेरा वन पॉइंट फाइफ पे बाय कर ले ठीक है जैसे ही इसका पॉइंट फाइफ वन पॉइंट फाइफ आता है देकिन ऊनडेusta उससी टाइम एकदम से मार्केट हो जाता है और वह तकरीब वा से वन पॉइंट डॉलर चला जाता है ठीक है कि तो क्क क्या करता है पांच मिनट तक करता है वन-पॉइंट फाइब पर आने के लिए अगर पांच मिनट में वन-फॉइब सुएब पर नहीं आता है तो एस रेड़ को कहने करना पड़ता ये का फ़ार दफा आपने देखाएंगा वह आप車 आप यह चीजे एक्व में भी जाके चेक कर सकते हैं आपको बताएगा कि आपने जो कमांड बॉट को दे रखी है जिस पर उस पर जाता है लेकिन वहीं पर एकदम से प्राइज पंप हो जाता है और जो प्राइज आपने डाला है उसे उपर चला जाता है तो बॉट पांच मि प्राइट तक नहीं आता है तो वह कैंसल कर देता है उस चीज़ को आपको फिर से ओन करना पड़ता है यह चीज़ भी हापने कभी बार देखी होगी यहां पर रहता है कि जब वोट उसको सेल करनें के लिए जाता है वंपॉइंट वाइन पे और मार्केट वहां से एक दम स यह हिट करने के बाद डाउन आ जाता है तो इसको जिरो पॉइंट फाइव जिरो पॉइंट एट जिरो पॉइंट टू जिरो पॉइंट वन आज मैं देख रहा था मुझे आज तक यह पता था कि वहां से जैसे मान लीजिए हमारा नीचे जो परसेंटेज लगाया है ठीक है वाई इनगाल बैग 0.2 परसेंट है तो मैं आज देखा वो 0.2 परसेंट ऊपर जाकर बाई करता वहां पर क्या कंडिसन रहती है माल लो हमने उसको दिया की ओन पॉइंट वन प्रोफिट होते ही और और ऑपन डॉन होते इसको बॉय कर लेकिन 0.2 उपर जाने के बाद उसको वो बाए करे ठीक है वहाँ पर भी अपनी यह कंडिशन लागू हो जाती है जब हम इसके उपर डिसकस कर रहे थे वहाँ पर भी थोड़ा सा अपडाउन अपडाउन हो जाता है जब मार्केट वह जदा फ्लक्ट्वेट करता है क्योंकि इसमें अंदर जो कोडिंग कर रखिये ना यह उसके उपर तो हेंट्यट पर्षन्ट काम करेगा लेकिन जब हमने इसको कोड़िंग कर रखिया इसी सेम टायम जब उस्कोडिंग को यह हिट करने जाता है उसी टाइम अगर मार्केट काफी fluctuate होता है तो 0.1, 0.2, 0.5 इस तरह का जो up down है वो आपको price में देखने को मिलेगा चाहे वो आप selling के लिए लगाएं चाहे वो आप वो callback के लिए लगाएं चाहे वो आप जो 5 minute का wait करता है उस पे लगाएं यह जो चीजे मैं बता रहा हूं यह आप सारी की सारी जाके faq है ना उसमें पड़ सकते हैं वो पूरी वहां सब्सक्राइब दिखा देता हूँ यह जो होता है ना buy in callback इसी की बात कर रहा है ना यहां यहां पर margin call में यहां पर जाके जैसे हमने वहां पर 0.5 डालर रखा है तो यहां पर market 3.5 डाउन आएगा और 3.5 डाउन आके 0.5 उपर जाएगा तब इसको buy करेगा अच्छा और समझ लीजे वहीं से market नीचे जाने लगा तो फिर यह 3.5 वाले को पकड़ लेगा नहीं पकड़ेगा जब जितना मार्ड़ माल लो यहां से 3.5 डाउन आ गया और यह 3.5 उपर नहीं गया और 5 परसेंट डाउन आ गया पांच की पजाए 8 परसेंट डाउन आ गया तो यह 8 परसेंट डाउन आके जैसे ही 0.5 उपर जाएगा ना तब बाएग गरेगा इसको और पहला ही margin call होगा तब दूसरा margin call हीट नहीं होगा वो पहला ही margin call में हीट मानेंगे उसका तो एक हिसाब से तो फिर बाएग जीरो रखना चाहिए रख सकते हैं अपनी सूलियत के अनुसार लेकिन मैं इसको सही मानता हूं 0.5 क्योंकि मेरी इसमें यह margin call हीट नहीं एक ही margin call में बात बन गई यह 8% डाउन आने तब जहां मैंने 8 margin call लगा रखी है उन में से 8% डाउन होती ही एक ही margin call हीट हुई है और मेरा 8% मार्के डाउन होने पर यह बाय हो चुगा है तो मैं खुस हूं ना कि मेरा एक margin call हीट हुआ है यह थोड़ी समझने वाली चीज़े है टेक्निकली तो यानि आपके सबसे पॉइंट फाइप लगाके रखना चाहिए यह पॉइंट तू लगाना चाहिए अब मैं पॉइंट वन लगाके रखता हूं अच्छा तो के सर थैंक्यू मैंने अक्सर देखा स्थरकल वाले हमेश सब प्रॉफिट रेशियो वन प्वाइंट वन का रखते हैं और यह जो बाई इनकाल बैक है जीरो पॉइंट टू और अरनिंग वाला भी Ūी जीरो पॉइंट टू ही लगाके रखते हैं और ज्यादा तरह इसको आप उसको बाई पॉल्ट कुछ जिरो ही रखते हैं क्यों क उनको प्रोफिट ज्यादा दिखाना रहता है जितना सरकल वालों का प्रोफिट जितना ज्यादा हिट करके दिखेगा उतना ही उसका सरकल जहना है उसकी जो वैलू है उसका नंबर जो पर परसंटेज जो टोप में आनेगा उतने ही उसके ज्यादा बन जाते हैं इसलिए सरकल वाले अपना जो है कभी काफी लोग उसको बाई को लगाते ही नहीं जीरो रखते हैं यानि यो लाइव प्राइज में बाई करता रहेगा यास यास लेकिन मेरे हिसाब से कम से कम पॉइंट टेक रखो क्योंकि वो आपको अगर मार्केट उपर जाता दिखता है तो उसको टेक प्रोफिट पर नहीं लेगा वो वेट करेगा आपको मैक्सिम से मैक्सिम प्रोफिट देने की लाइव प्राइज मैनुल ट्रेडिंग भी करते हैं न भाई तो फिर बोट यूज करने का बैनिफिट क्या हाँ काफी दफा कुछ एक चांस होते हैं जिन में लाइव ट्रेड थोड़ा सा स्लो होगा हिट थोड़ा कम करेगा कुछी परसेंटेज का डिफरेंस आएगा कुछी ट्रेंट का लेकिन ज्यादा नहीं आएगा लेकिन आपके हिसाब से सरी यह तो मैं बहुत अच्छी तरह से आपने किलियर कि एक सवाल और था जो सब पोजिशन टे जी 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 यह वाला देखिए यह जो दो यह दो फीचर है ना होल पोजिशन हाँ यह दोनों के दोनों फीचर उठाके और यहां पर रख दियें बस और कोई फरक नहीं है में आते हैं आप मारकेट के में यह जो दोनों फीचर है यह हम सब्मिन मोड की लिए यूज करते हैं कहां पे जहां पे अपना सब्मिन मोड होते हें जिस भी margin call पे रहे उसका sell by sell by करना start कर दे जैसे यहाँ पे यह feature करते हैं आप market में तो यह दोनों के दोनों same feature उठाके नीचे लगा दिये आप इनी के coding लगा के छोड़ दीजिए वो ही best है तो जब सब position take profit callback अगर zero रख दिया तो क्या दिक्कत है कोई दिक्कत नहीं है वह लाई price पे sell कर देगा सम्मीन मोड कैसे मैंने यहाँ पर मेरा पांचों मार्जन कोल है 1.3 मेरा पांचों मार्जन कोल हिट हो गया और यह देखिए मैंने पांचों मार्जन कोल पे यहाँ पर 32 डाल रखा है मालो 320 डॉलर है तो 320 डॉलर का बाय कर लिया बोट ने और वहाँ पर 1.3 डाल रखा है तो मेरा 1.3 ओरते ही इसको पूरे के पूरे को sell out कर देगा और अगर 0.3 रखा है तो 0.3 नीचे आएगा तो sell करेगा हाँ यहां पर अगर 0.3 डाल रखा है कहां पर यह यह 0.3 डाल रखा है नामने तो मालो 320 डॉलर का बाई किया था और टेक प्रोफिट हमने यहां पर पांचवी मार्जन पॉल पर 1.3 डाल रखा है यह तो बोट क्या करेगा इसको 320 डॉलर का बाई किया 1.3 का प्रोफिट हो गया जैसे जब तक यह 0.3 डाउन नहीं मारेगा ना तब तक इसको सेल आउट नहीं करेगा तो यह तो सर 0.3 डाउन मारेगा तो अपना तो लॉस ही हो गया ना जहां 1.3 मिल रहा था एक परसेंट ही मिला लेकिन उसके साथ एक बेनिफिट और भी है ना जेरम भाई कि मालो यहां से 1.3 मार्केट चला गया लेकिन बोट को लगा कि मार्केट और उपर जाएगा तो इसको सेल आउट नहीं करेगा ना आपका 320 डॉलर का मैक्सिम और प्रोफिट निकालके यहां से 1.3 की बजाए माल लो 10% मार्केट उपर चला गया तो इसको यहां पे 1.3 पे सेल नहीं करेगा ना 320 डॉलर का आपको 10% का प्रोफिट निकालके देगा आप इनकी मर्जी से यहां पे आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं लाइक जैसे यहां पे जोल डालते हैं यह मालनों दोनों फीचर हम इनको चेंज कर सकते हैं तो इनको भी इससी तरह चेंज कर सकते हैं अपनी सुलिट के गोडिक मैं यह पूछ रहा हूँ जैसे माल लिजी आपने एक जामपल आपने 1.3 डाल रखा ठीके ज़र और इस टूब सब्सक्राइब के जढ़ेड करेंटन और न कि यहां पे अगर 181.3 डालते हैं तो यह सैटिंग्स से वहीं नहीं होगा अच्छा तो सेटिंग सेव तो हो जाएगा लेकिन उसका इफेक्ट क्या पड़ेगा आपने वन पॉइंट टू डाला है परसंट टेक प्रोफिट और यहां पर डाला है जिरो पॉइंट थरी तो क्या करेगा वन पॉइंट टू का प्रोफिट होते ही यह जिरो पॉइंट थरी डाउन आने पर इसको सेल आउट करेगा अब वन पॉइंट टू में से जिरो पॉइंट थरी माइनस करके आपको प्रोफिट निगालके देगा आप इनको यहां से किसी को जिरो पॉइंट थरी किसी को जिरो खाली 1% रख सकते हैं, इसको 0.9% रख सकते हैं, इसको मैंने setting करके confirm कर दिया, यहाँ पर देखिए, एक notification आ रहा है, टेक profit ratio must be not be less than 1%, जो हम open डालते हैं, ना 1% से down नहीं डाल सकते, जी जी जी, वही condition, मतलव, यहाँ पे जो दोनों option है, इन पे जो दोनों option में condition लाग होती हैं, सेम दोनों condition दोनों में भी लाग होती है, simple fund है, यह दोनों feature उठाके यहाँ डाल दिया और कोई फरक नहीं है, क्योंकि submit mode जब start होता है, तो पांचवी margin call के बाद एक अलग trade और start हो जाती है, अलग trade start हो गई, उसके लिए feature भी अलग से यहाँ पे लगा दिये, थेंक्यू सर, थेंक्यू, मैंने भी बहुत देर आपका वक्त लिया, तो आपका जारा moon fresh करने के लिए मैं skin sharing करके profit दिखा दूँ, जी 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 भाईजी, ये मेरे कोई मित्र अभी meeting में बने हुए है, मैं ये सब चीजें उनको बता रहा था, लेकिन उन्हें हजम नहीं हो रही थी, तो हमने का भाई मैं अनिल सर से आज फिर पूंचता हूँ कि अगर हमारा और आपका दोनों का query match कर गया सर, इसलिए मैं जान मुझके बताया नहीं, आप सोच रहे होंगे जैराम भाई, आज भी इनी सब चीजों में हटके हैं, कोई नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ये profit है सर, बढ़िया, बहुत ही जबरदस profit है जैराम भाई आपका, और ये आपकी टीम से जो भीतनी भी दोस्त है वो देख सकते हैं दोस्तों, ये profit है और बहुत अच्छा तक्रीबन 66 डोलर का प्रोफिट है, आज का निकला है, जी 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 और रोज कुछ नहीं कुछ निकल रहा है इसा, बिलकुल, बिलकुल, जो की मार्केट ही ऐसा है भाई, जी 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 जी, जी, जी जी जी, जी जी मैंने चुकि काफी समय लिया इसलिए मैं बोला थोड़ा दिखा देता हूं और मैं अपनी ट्रेट सेटिंग वे आप इजाज़त दें तो लोगों को दिखा सकता हूं क्या सेटिंग है यह जैसे सेटिंग है सर हमारी बढ़ते करम में मैंने लगाया है यह हमारा वन पॉइंट वन का प्रोफिट रेशियो डाला है मैंने और बाकी सब जीरो जीरो ही रखा है बाई इनकाल बैक पॉइंट टू परसेंट रख दिया है इसको भी मैंने जीरो ही रखा है और सेटिंग दिखा देता हूं सर बढ़ते करम में है कि यह है यह आपका पॉर्टफोलियो इस ट्रेंड का पॉर्टफोलियो जर्म भाई बहुत ज्यादा डोलर का है कि शे मैंने बढ़ते करम में लगा है एक दो तीन चार पाथ चे साथ आट नौ दस यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा शोला सत्रा अटरा उन्निस बीस और फश्ट बाई दस रखा हुआ है अच्छा अब उसके बाद मैंने क्या किया जैसे मान लीजिए यहां पर मैंने यह तेरा नंबर के बाद जो है यहां पर मैंने टेन टेन परसेंट कर रखा है क्यों मालूम है यह आपके डर की वज़ए से मार्केट डाउन जा सकता है साधान तो मैं यह लगा के सुरता हूं रात में कि मान लीजिए हमारा अभी यह चल रहा है इसने उठा रखा है कितना बार उठाया है साथ बार उठाया है ओके तो मैं क्या करता हूं दसवे नंबर की कालपे दसवे नंबर की काल से जितना नीचे आता है न सब सब 10 परसेंट या नि 40-50 परसेंट 10 परसेंट 10 परसेंट डाल के सो जाता हूं क्योंकि पता लगा शुबा उठके और बस रोना चिल्लाना सुरू हो गया कि कर रहा हूं जिससे मेरा फंड भी श्टक ना हो और प्रोफिट भी आता रहा है जैसे माल लीजिए हमने ये साथ नंबर की जो कॉल है साथ नंबर पर हमने क्या किया साथ और आठ को छोड़ दिया नवए नंबर पर हमने ट्विन्टी परसेंट करके छोड़ दिया इसवी अगर इसे मार्किट वहांसे अगर जहादा नीचे आया तो 20% नीचे आया तब यि र करेगा ना अगर आभी गया तो वहां से मैं क्या करता हूं फिर नीचे एक एक काल बढ़ते जाता हूं एक एक काल बढ़ते जाता हूं दीरे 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 जैसे जैसे डाउन आता है अगर हम पहले से ही इसको यह नॉर्मल अगर लगा के रखते हैं 1.6, 1.7, 1.8, 1.9 अगर पूरा 20 तक लगा देते हैं और रात में अगर अचानक मार्किट करस होता है तो आपके सारे डॉलर फश जाते हैं मैं पिछली बार जो हुआ था मैं आपको बताया था मेरे साड़े तीन लाख रुपया टक गये थे तब से हमने यह सीखा आपके माद्य हम से कि भाई अगर बीस लेबल की सेटिंग है तो दस लेबल